Hello friends, welcome to share market friend again. हमारे जो एक दर्शक हैं उन्होंने एक सवाल पूछा था वीडियो के जो लास्ट मैंने वीडियो पोस्ट किया था कि बायबैक में और ओपन ऑफर में क्या डिफरेंस होता है। तो बेसिकली ये एक market से कंपनी जब भी शेयर अपने उठाती है या फिर बाय करती है तो उसको बाय करने के दो तरीके होते हैं। एक तो वह बायबैक से market से शेयर लेती है या तो फिर ओपन ऑफर से। ओके, तो ओपन ऑफर का और बायबैक में बेसिकली मैं मेन मेन पॉइंट जो है वो कवर करने की कोशिश करूँगा जो डिफरेंसेस है उसके अंदर। तो पहला तो पॉइंट आपको पता है कि बायबैक एक फ़िक्स प्राइस पे आता है। सपोज़ नाइन्टी रुपीज़ पे वगैरह शेयर चल रहा है तो सौ रुपये पे कंपनी बायबैक करती है, तो उसका जो भी प्रीमियम आता है दस रुपये, तो वो बायबैक में शेयर एक्सेप्ट होते हैं तो वो जो भी शेयर होल्डर है या फिर जिसने भी टेंडर किए शेयर बायबैक में उसको मिल जाता है। उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि बायबैक में एक ही टाइम पे प्रोसेस पूरा कंप्लीट होता है एक्विजिशन का, एक ही विंडो से, और वो लगभग दो से तीन महीने तक चलता है। ये फिक्स नहीं है बट बहुत जल्दी कवर हो जाता है। और बायबैक में इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि उसके अंदर एस टी टी नहीं एस टी टी नहीं लगता है, सिक्योरिटीज़ ट्रांजैक्शन टैक्स, और वो ब्रोकरेज वगैरह भी उसमें नहीं आता क्योंकि कंपनी डायरेक्टली ओपन market में जैसे ट्रांजैक्शन करते हैं हम बाइंग सेलिंग का, वैसा इसमें नहीं होता। ये एक वापस लेने जैसा शेयर। और जब भी कंपनी को प्राइस को सपोर्ट करना होता है, प्राइस का स्ट्रेंथ एक्सप्रेस करना होता है, उसका future outlook के बारे में कंपनी बुलिश होती है, तब कंपनी बायबैक लाती है। और ओपन ऑफर भी सेम टाइप का है बट उसमें कुछ मेजर डिफरेंस है कि ओपन ऑफर एक फ़िक्स प्राइस पे नहीं होता। मैक्सिमम प्राइस भले फिक्स की जाती है मगर कंपनी किसी भी प्राइस पे जो भी उनको market में मिल रहा है उस प्राइस पे market से शेयर्स को उठा सकती है। मतलब सौ रुपये पे अगर market में चल रहा है तो वो कंपनी अस्सी पे भी ले सकती है जब उनको मिलता है, तब सत्तर पे भी ले सकती है। आ, मुझे जो समझा है मैं आपको बता रहा हूँ, शायद गलत होगा तो प्लीज़ करेक्ट मी। तो ऐसे मल्टीपल प्राइस लेवल पे वो market से शेयर्स अपने उठा सकती है। इसके अंदर रिटेल investor कोई गारंटी नहीं रहती कि वो हायर प्राइस उसको रियलाइजेशन होगा, तो इसको कंपनी को बेनिफिट होता है, मगर रिटेल कस्टमर, रिटेल जो होल्डर है उसको बायबैक में वगैरह ज़्यादा फ़ायदा होने के चांसेस होते हैं। और ये कंपनी ऐसे ट्रांशेस में उठाती है, मतलब लॉट्स में उठाती है। ऐसा नहीं ज़रूरी कि जब बायबैक में कैसे कंपनी एक साथ ही पूरा जितने भी शेयर लेने ले लेती है, मगर इसके अंदर कंपनी थोड़े थोड़े करके भी ले सकती है। ये प्रोसेस मोस्टली एक साल तक लगभग चलता है। इसके अंदर टैक्स और ब्रोकरेज लगता है क्योंकि ये ओपन market ट्रांजैक्शन होता है बाइंग एंड सेलिंग का डायरेक्टली। और जब भी कंपनी को अपने शेयर एक्वायर करने, अपनी जो ओनरशिप परसेंटेज है वो बढ़ानी है, या फिर अभी सपोज रिसेंटली आर ई सी और पी एफ सी का चल रहा है तो वो शायद ओपन ऑफर भी आ सकता है, बट अभी फिक्स नहीं हुआ है। तो वैसा जो एक्विजिशन वगैरह होता है तब कंपनी ओपन ऑफर ला के उसको एक्वायर करती है ओपन market से धीरे धीरे।
और रिटेल कस्टमर्स को ओपन ऑफर में ज़्यादा बेनिफिट होने के चांसेस नहीं होते जितने बायबैक में होते हैं। ऐसा फिक्स नहीं है क्योंकि शेयर का प्राइस तो फिक्स नहीं होता है, वो कंटिन्यू वैरी होते रहता है। तो उस सिचुएशन पे, उस शेयर पे और शेयर प्राइस पे वो डिपेंड करता है कौन कौन सा बेनिफिशियल है। अभी जो मोस्टली कंपनीज ला रही है वो बायबैक ही ला रही है। <clears throat> और एक इम्पोर्टेंट सेबी ने मैंडेट किया है कि वो ऐसा भी हो सकता है कि कंपनी अगर ओपन ऑफर लाती है सपोज़ एक हज़ार करोड़ का, तो उसमें से पाँच सौ करोड़ का उनको मैंडेटरी सेबी ने किया हुआ है, जहाँ तक मैंने पढ़ा है उसमें से। क्योंकि पहले क्या होता था, कंपनी ओपन ऑफर लाती थी और बीच में से ही उसको बंद कर देती थी, उनको वो राइट था। तो अभी मोस्टली फिफ्टी परसेंट का वो लिमिट डाला गया है। तो ये डिफरेंस है शेयर बायबैक और ओपन ऑफर में। ओके, I hope मैंने आपका क्वेरी एड्रेस किया होगा। और एक मैं बात बता दूं, ये जो मैंने वीडियो डाला हुआ है, आप जब share market friend का वीडियो आपके सब्सक्रिप्शन फीड में देखते हैं या फिर कहीं पे सर्च करते हैं, तो प्लीज़ ये जो share market friend का सब्सक्रिप्शन बटन है, प्लीज़ इसको प्रेस कर दीजिए, इससे मुझे बहुत प्रेरणा मिलेगी। और अगर आप लाइक डिसलाइक जो भी करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर सकते हैं। ये जो शेयर का बटन है इस पर क्लिक करके आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में इसको शेयर कर सकते हैं। और प्लीज़ सब्सक्राइब बटन ये वाला प्रेस करना ना भूलें। Thank you very much for listening share market friend.